महराश्ट्र सरकार के तत्वावधान में MSRDC, हिंदू रिदय समराट, बाला साहेब ठाकरे महराश्ट्र समृध्धी महामार्ग के प्रथम चरण के उधगाटन के साथ पूरे राज्य के 36 जिलों को जोडने की संकल पना लिए अत्याधुनिक एक्स्प्रिस्वेक कनेक्टिव बनाने के लिए प्रतिबध्ध है भारत के माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी एक दूर दर्शी राजनेता जो नए भारत की कल्पना के विकास हे तू राजमार्गों के निर्मान के लिए कटिबध्ध है महराश्ट्र का उजवल भविश्य सुद्रण माज्य के माननिय मुख्य मंत्री श्री एकनाच शिंदे जी के कुशल नेतृत्व में दिशा मिली। MSRDC ने महराश्ट्र समृत्धी महमार्ग के निर्मान के साथ प्रगतिशील महराश्ट्र को पुनापरिभाशित किया है। ये महराश्ट्र सरकार के माननिय उपमुख्य मंत्री श्री देवेंद्र भड़नवीश जी के द्रिध विश्वास का प्रतीक है जिन्होंने पहली बार इस परियोजना की कल्पना की थी। ये महमार्ग महराश्ट्र के दस प्रमुख्य जिलों को पूरी तरह जोड़ता है तथा राज्य के अन्य 14 जिलों को अप्रत्यक्ष रूप से जोड़ेगा। साथ सो एक किलोमेटर लंबा एक्सेस नियंतरित कोरिडॉर छै लेन एक्स्परिस वे के साथ महराश्ट्र में क्रिशी और अध्योगिक खेत्र को मजबूत करने के लिए समर्पित है। प्रस्तावित 25 इंटरचेंज पूरे महराश्ट के 26 तालुकाओं को जोड़ता है जिससे राज्य की 36 प्रतिशत आबादी सीधे लाभानवित होगी। महराश्ट समर्थी महमार्ग नाकपुर मुंबई यात्रा के समय को 18 घंटे से घटा कर 8 घंटे और मुंबई और अंगाबाद के बीच के अंतर को 4 घंटे तक कम कर देगा। नाकपुर श्रिडी को जोड़ने वाले ये एक्सप्रिस वे लोगों के यात्रा के समय को 13 घंटे से घटा कर 5 घंटे तक कम कर देगा। ये महमार्ग, समृध्धी, प्रचुरता और सफलता का अग्रदूत है जो कनेक्टिविटी को सुविधा जनक बनाने, रोजगार के अवसर पैदा करने, क्षेत्रिय बाजार का तेजी से विकास करने के लिए इसकी रचना की गई है। अप्टिकल फाइबर कनेक्टिविटी के लिए किया गया अलग प्रावधान इस एक्सप्रेस्वे को डिजिटल रेडी बना देगा। स्ट्रक्चर के साथ इस उर्जा कुशल कोरिडॉर बनाने में कोई कसर नहीं छोड़ी है। जैसे सौर उर्जा पहल के माध्यम से 138.47 मेगावाट बिजली उत्पन करने का प्रस्ताव कर नविकरणी उर्जा संसाधनों को बढ़ावा देना। 15 यातायात सहायता चौकियों की स्थापना, बचाव और घटना नियंतरन के लिए 21 त्वरित प्रतिक्रिया वाहनूं की उपलब्धता के साथ, यातरियों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए एडवांस लाइफ सपोर्ट सिस्टम के साथ 21 एंबिलन्स भी तैनात रहे यातरियों से फास्ट एक सक्षम प्लाजा पर शुल्क लिया जाएगा, जो केवल महमार्ग से ब्दै की गई दूरी के आधार पर होगा, यातायात का नियंतरन और एक्स्प्रेस्वे की निगरानी के लिए एक स्मार्ट यातायात प्रबंधन प्रणाली विक्सित की जा रह आए साक्षा कार करें सम्रिध महराष्ट का